Hello friends, this is Gauramera, your secret upline और देखें आज दोस्तों जिस topic के उपर हम लोग मिल के बात करेंगे इस topic का नाम है Law of Attraction जी हाँ, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Law of Attraction के उपर और मैं बहुत शोर हूँ इस बात के लिए कि जो भी ये विडियो देख रहा है अगर आप Network Marketing Profession के अंदर काफी लंबे समय से हैं तो जरूर आपने ये नाम या ये सिद्धान्त के बारे में सुना होगा Law of Attraction का जो सिद्धान्त है वो ये कहता है कि अगर आप किसी भी चीज़ को दिल से चाहो किसी भी चीज़ को अगर आप शिदत से चाहो तो पूरा का पूरी काइनात या पूरा का पूरा यूनिवर्स जो है वो हेल्प करने लगता है कि आपको वो गोल या वो चीज़ जो आप चाहते हैं वो आपको मिल जाए I am damn sure कि आपने ये चीज़ जरूर सुनी होगी लेकिन आज इस law of attraction को आज मैं आपको बताता हूँ तीन steps के अंदर कि ये कैसे होती है और recently ये मेरे साथ हुई है इसलिए मैं आपको न केवल theoretically मैं practically आपको ये चीज़ बताने जा रहा हूँ पहली जीज़ लेकि law of attraction सिर्फ तब काम करेगी अगर आप किसी ऐसे goal या ऐसे dream के बारे में सोचेंगे जिसके लिए आप emotional है उसमें कहते हैं ना कि जिस चीज़ को आप दिल से चाहो उसमें ऐसा तो कहीं नहीं लिखा जिस चीज़ को आप दिमाग से सोचो वो आपको मिलेगी अब दोनों में फरक क्या है दिमाग logical होता है दिल emotional होता है मतलब अगर आप कोई ऐसी चीज़ चाहते हैं जिसके लिए आप emotional है example अगर आप कोई गाड़ी चाहते हैं लेकिन आपको वो गाड़ी इतनी पसंद है कि जैसे ही आप उस गाड़ी के बारे में सोचते हैं तो आपके मुपे एक smile आजाती है जब आप daydreaming करते हैं कि एक दिन में वो गाड़ी लूँगा तो कैसा लगेगा तो आपका जो खुशी है वो बढ़ने लग जाती है और अगर कहीं आपको ये लगने लगे कि पता नहीं गाड़ी नहीं आएगी तो आपके अंदर से वो डर होना चाहिए अगर उतना एक connection emotionally आपका उस car के साथ नहीं है तो law of attraction कभी काम ही नहीं करेगी ये कुछ ऐसा हुआ कि वो attract तो होगी लेकिन magnet में वो pulling power होना तो चाहिए अगर आपके dream में वो magnetism है ही नहीं तो universe आपकी help करेगी नहीं तो step number one हमेशा वो ही goal या वो ही dream के बारे में सोचिएगा जिसके लिए आप बहुत ज़ादा emotional हैं जिसके बारे में सोचते ही आपके wrong day आपके goose bombs होने लगते हैं और आपको बहुत अच्छा-च्छा महसूस होता है जब आप सोचते हैं कि वो मिलेगा तो मुझे कैसा लगेगा this is step number one step number two उसको बोलते हैं law of declaration जिहां ये भी एक बहुत कमाल की बात है example लेते हैं आपने गाड़ी के लिए decide कर लिया कि मैं गाड़ी लोगा और इस particular date को मेरी गाड़ी मैं लेना चाहता हूँ लोग बैटे हो 500 लोग बैटे हो या 5000 लोग ही क्यों बैटे हो आपको क्या करना चाहिए उस stage के माध्यन से हमेशा declare करना चाहिए कि आप क्या लेने वाले हो इसको बोलते हैं law of declaration या power of declaration ये मैं क्यों कह रहा हूँ बहुत सारे लोग हैं जो अपने मन के अंदर सोचते हैं कि मैं एक दिन ये चीज ले लूँगा लेकिन अंदर ही अंदर उनको ये डर सताता है कि अगर नहीं आई तो बहुत बेश्ती होगी तो मैं काम क्या करता हूँ मैं declare नहीं करता मैं बताता नहीं क्यों अगर बता दूँगा और नहीं आई तो लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में अब आप जब ऐसा करने लगते हैं तो law of attraction काम नहीं करता जब law of attraction काम नहीं करता तो उनको वो target अचीव नहीं होता और जब उनको वो target अचीव नहीं होता या वो सपना पूरा नहीं होता वो मन में सोचने लगते हैं भगवान का लाख लाख शुकर है यार वो declare नहीं किया कहीं मूँ से निकल जाता तो बहुत बेस्ती हो गई तो आप यह नहीं समझ रहे इसी लिए तो पूरा नहीं हुआ क्योंकि उसको declare ही नहीं किया अगर declare करते तो पूरा होता ही होता क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ देखे आप वो ही चीज अपने मुझे declare करते हैं जिसके उपर आपको 100% faith है कि ये मुझे मिलेगी अगर आप declare नहीं कर रहे हैं अगर आपको बोलने से डर लग रहा है तो हो क्या रहा है आदमी ये तो कह सकता है 99% तो मुझे विश्वास है लेकिन 1% अगर नहीं हुआ तो तो ये कुछ ऐसा हुआ कि आपके पास 10 लीटर दूद तो है हो सकता है फुल क्रीम दूद ही क्यों ना हो लेकिन एक छोटी सी डाउट की निमू की बूंद भी उस 10 लीटर दूद को खराब करने के लिए पर्यापत है डाउट का 1% आप ये कहिए जो बिलकुल उसका पार्टिकल है वो आपके जितना भी ड्रीम है उसको निस्तो नाबूद कर सकता है तो step number 1 था उस ड्रीम उस परपस के बारे में सोचिए जिसके लिए आप emotional है और step number 2 power of declaration जब आपने कोई चीज़ decide कर लिया तो कोई platform ना छोड़ें declare करने के लिए कि आप क्या करने वाले है and step number 3 ये दोनों करने के साथ साथ एक चीज़ और करनी पड़ेगी उसको बोलते हैं action लेना क्योंकि अगर केवल सोचने से या जाता फिर तो shake चिली को भी मिल जाता तो काम तो करना ही पड़ेगा लेकिन हाँ ये मैं वादा करता हूँ जब आप action लेने जाएंगे जब आप कोई goal अपने मन में अपने दिमाग में निर्धारित करके जाते हैं और उसके बाद जब आप काम पे निकलते हैं आप action लेते हैं तो आपके action के जो results हैं या आपकी जो हरकत की जो बरकत है वो बहुत ज़्यादा आपको मिलती है ये अपने आप दोस्तों काम करता है मैं आपसे एक चीज और advice करूँगा आप मेरे कहने पर आप ये करके देखिए suppose करिए आप अपना plan किसी नए व्यक्ति को दिखाने के लिए जा रहे हैं या अपनी team में कोई व्यक्ति नया नया जुड़ा आप उनको motivate, convince या educate करने जा रहे हैं कि आप भी network marketing business को pursue करिए एक बार मेरे कहने पर जबी भी अपनी presentation की beginning करें उस beginning से पहले आप उस व्यक्ति को अपने goal की photo दिखा के कहिएगा देखो भया मैंने न ये गाड़ी plan किया है ये गाड़ी मैं आने वाले June के अंदर खरीदने वाला हूँ मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरे लिए दुआ कीजेगा कि ये गाड़ी मेरे लिए आजाए अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरा business क्या है आप जब declare करने के बाद action लेंगे ना मैं आप से वादा करता हूँ आपके जो results हैं वो पहले से 10 times बहतर आने शुरू हो जाएंगे तो ये तीनों steps को follow करिए step number one वो dream, वो सपना देखिए वो purpose बनाईए जिसके लिए आप emotional है step number two power of declaration जिस भी stage पे जहां पे भी मौका मिले अपने मुह से जरूर उसको declare करिए और number three उस पे खुल के action लीजिए और जभी भी action लेने जाएं action से just पहले अपने goal को declare करिए मैं वादा करता हूँ जो भी target, जो भी dream आप अपने लिए नरधारित करेंगे ईश्वर वो dream आपका जरूर पूरा करवाएगा thank you so very much all the very best